नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साथियों। बड़ी खुशखबरी आई है पंचायत चुनाव को लेकर। पंचायत चुनाव में एक हफ्ते के अंदर ही अधिसूचना जारी हो जाएगी और फिर फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। लेकिन अब की बार एक बड़ा बदलाव कर दिया है सरकार ने। आप देख रहे हैं N S SA NEWS channel को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें। पंचायत चुनाव उम्मीदवारों को अपने साथ तीन आश्रितों की आय का स्रोत बताना होगा। यदि आप फॉर्म भर रहे हैं तो आपके घर में जितने भी सदस्य हैं उनमें से तीन का आपको ये बताना होगा कि ये इतने इतने रुपए कमाते हैं और कहाँ से आते हैं। दूसरा, मान लीजिए सरपंच की बात करें साथियों, सरपंच के अंदर पहले आपका एससी के जो रिजर्वेशन है पिछड़ी जाति का वो होता था और उसके बाद जनरल का ड्रा होता था, लेकिन इसमें एक और एडिशन हो गया। अब बीसी का भी इसके अंदर आरक्षण होगा। It means साथियों पहले दो थे, मान लीजिए पिछड़ी जाति का कोई भी भर सकता था तो उसका रिजर्वेशन आ जाता था ड्रा में, तो गांव के अंदर ही जो सरपंच है वो पिछड़ी जाति का बन जाता था क्योंकि ड्रा के अंदर रिजर्वेशन निकल गया। यदि अगली साल ऐसा होता था कि ड्रा के अंदर फिर जनरल की सीट आ जाती थी, ऐसे होता था, एक साल वो एक साल वो, ऐसे ही ड्रा निकलते थे। लेकिन अब इसमें एक ऐड ये हो गया, अब एक साल यदि एससी पिछड़ी जाति का सरपंच है तो अगले साल बीसी का होगा साथियों, जनरल का फिर तीसरी साल होगा। It means साथियों एक साल फिर बाद जनरल का होगा। ड्रा में अब आरक्षण दे दिया, एक बार सरपंच बीसी का भी बनेगा। ये जो आरक्षण है ये राज्यपाल को मंजूरी मिल गई है। ये कानून जो खट्टर सरकार ने कल या परसों ही लागू कर दिया है, अब अधिसूचना इसमें जारी हो जाएगी। इसके अलावा साथियों मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, जो पंच है, पंच मान लीजिए पहले तो ज़िले के अंदर बीस गांव हैं, बीस गांव में से पचास परसेंट से ज़्यादा जनरल के नहीं हो सकते। It mean साथियों नौ जनरल के सरपंच बनेंगे और ग्यारह आरक्षण वालों के बनेंगे। दूसरा, मान लीजिए आपके वार्ड के अंदर बीस वार्ड हैं और एक सरपंच बनता है बीस वार्डों में, ठीक है, बीस वार्डों के अंदर भी ग्यारह पिछड़ी जाति के पंच होंगे और नौ जनरल के होंगे। इसके अंदर भी आरक्षण वार्डों में दिया गया। मान लीजिए आपके वार्ड से आरक्षण आरक्षित वर्ग का लोग खड़ा है तो आप जनरल वाला अप्लाई भी नहीं कर सकता क्योंकि उनको आरक्षित कर दिया है सरकार ने। अब की बार ऐसा कुछ कानून बना दिया है जो कि साफ साफ मैंने आपको समझा दिया कितने परसेंट पे पंच और कितने परसेंट पे सरपंच, जिले अनुसार भी बता दिया साथियों। एक ये बड़ी खबर कैबिनेट की चंडीगढ़ से आ रही थी, आपके साथ शेयर किए। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें।